Hello friends, tasty cooking with Panna में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, नॉर्मल पिज़्ज़ा तो आपने कई बार बना के खाया होगा, कभी कढ़ाई में बनाया होगा, कभी ओवन में बनाया होगा। मैंने भी फ्रेंड्स पिज़्ज़ा की कई रेसिपियाँ अपने चैनल पे अपलोड की हुई है। कभी कढ़ाई में बनाया है, कभी मैंने तंदूर में बनाया है, तो कभी मैंने तवे पे ही पिज़्ज़ा बना के आपको दिखाया हुआ है। तो आप देखना चाहते हैं तो ज़रूर से उस वीडियो को भी देख सकते हैं चैनल पे जाके। आज हम बनाएंगे kulhad pizza एकदम नए अंदाज में, एकदम आसान तरीके से। फ्रेंड्स, kulhad pizza को भी हम बिना ओवन के ही ऐसे ही कढ़ाई में बनाने वाले हैं। तो चलिए फिर एकदम आसान तरीके से kulhad pizza बनाना शुरू करते हैं। तो kulhad pizza बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें कढ़ाई को फ्री हीट कर लेना है। तो यहाँ पे कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में हम नमक डाल देंगे और नमक को ऐसे अच्छे से बिछा के इसको गर्म होने के लिए रख देंगे। नमक के ऊपर हम एक स्टैंड भी रख देंगे, इसके ऊपर हम जो कुल्हड़ बनाएंगे उसको रखने वाले हैं। तो चलिए हम इसको 20 से 25 मिनट के लिए इसको फ्री हीट होने के लिए रख देते हैं। जब तक ये फ्री हीट होगा तब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे। अब हम बनाएंगे kulhad pizza के लिए स्टफिंग। तो उसके लिए 1 चम्मच तेल लेंगे और ये मैंने कई सारी वेजिटेबल को इस तरीके से चॉप करके ले लिया है। वेजिटेबल में मैंने गाजर लिया है, शिमला मिर्च ली है, बीटरूट लिया है, अनियन लिया है, टोमेटो लिया है, उसको मैंने बीज को हटा के ले लिया है और थोड़ा सा मैंने चुकंदर ले लिया है। तो सारी वेजिटेबल को हम ऐसे चॉप करके ले लेंगे और ये हमने तेल लिया है उसमें डाल देंगे सारी सब्जियों को। तो सब्जियों को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, लेकिन हम थोड़ा सा इसको सौते करके लेंगे तो इसके सब्जियां हैं थोड़ी सी क्रंची हो जाएगी और ये थोड़ी सी पक भी जाएगी। तो kulhad pizza में ये सब्जियां हैं वो बहुत ही अच्छी लगेगी, एकदम इसका क्रंच भी आएगा और ये कच्ची भी नहीं लगेगी। तो वैसे तो ये सारी सब्जियां सलाद के लिए यूज़ होती है, हम कच्ची ही खाते हैं, लेकिन इस तरीके से थोड़ी सी हम सब्जियों को सौते करके लेंगे तो पिज़्ज़ा का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो सिर्फ हमें 2-3 मिनट के लिए ऐसे ही मिक्स करते हुए सब्जियों को पका लेना है। ध्यान रखना फ्रेंड्स कि सब्जियां ज़्यादा पक ना जाए, इस तरीके से इसका क्रंच रहना चाहिए, बस ये थोड़ी सी हल्की सी पकनी चाहिए। और हाँ फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि मैंने जो सब्जियाँ ली है वही आपको लेनी है, आपके घर में जो भी अवेलेबल हो सब्जियाँ वो आप ले सकते हैं। इसमें से आपको जो नहीं पसंद है उसको स्किप कर सकते हैं या फिर जो आपको ज़्यादा पसंद है उसको ऐड भी कर सकते हैं। तो बस ये सब्जियाँ हमारी अच्छे से पक गई है, सिर्फ हमने 2 मिनट ही इसको पकाया है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। सब्जियों के टेस्ट के हिसाब से हम नमक डाल देंगे, थोड़ा सा ही हम चिली फ्लेक्स डालेंगे, सारे हम पिज़्ज़ा के मसाले डाल देंगे, थोड़ा सा ओरेगानो डाल देंगे और थोड़ा सा ही हम पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल देंगे। ये सारे मसाले हम ऐसे ही सब्जियों में डाल के अच्छे से सब्जियों को मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। उसके बाद 1 से 1.5 चम्मच हम एगलेस मेयोनीज़ डालेंगे। आपके पास मेयोनीज़ नहीं है तो आप टोमेटो केचप भी ले सकते हैं। 1 से 1.5 चम्मच ही डालना है। उसके बाद 1 से 1.5 चम्मच हम पिज़्ज़ा टॉपिंग डालेंगे।
और एक चम्मच ही मेरे पास क्रीम चीज़ रखी हुई है तो मैं क्रीम चीज़ डाल रही हूँ। अगर आपके पास अवेलेबल ना हो तो आप क्रीम चीज़ को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि वैसे ही हम इसमें चीज़ डालने वाले हैं तो क्रीम चीज़ इतनी ज़रूरी नहीं है, लेकिन है तो ज़रूर डालें, इससे भी स्वाद अच्छा आएगा पिज़्ज़ा में। अच्छे से हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी पिज़्ज़ा की टॉपिंग बन के रेडी है। इसको हम ठंडा होने के लिए साइड पे रखेंगे। तो जब तक ये हमारी पिज़्ज़ा की टॉपिंग ठंडी होती है तब तक हम आगे की तैयारी करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम kulhad pizza बनाने वाले हैं। तो उसके लिए हमें लेना है पिज़्ज़ा का बेस। अगर आपके पास रेडीमेड पिज़्ज़ा का बेस नहीं तो आप घर पे भी बना सकते हैं, या फिर आप इसकी जगह पे ब्रेड भी ले सकते हैं। उसको ऐसे तवे पे रख के थोड़ा सा सेक लेना है। तो आप ब्रेड ले रहे हैं तो ब्रेड को भी ऐसे सेक के ले, उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। जैसे ही ब्रेड सिकेगी उसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। तो मैंने यहाँ पे ये बेस लिया है, तो बेस को भी मैं अच्छे से दबाते हुए सेक लूँगी। तो चलिए फिर हमारा kulhad pizza बनाने के लिए ये बेस भी अच्छे से सीख के तैयार हो गया है और इसकी स्टफिंग भी बन के तैयार हो गई है। तो ये लीजिए, थोड़ी सी स्टफिंग हमारी ठंडी हो गई है। इसको फिर से एक बार ऐसे चला लेंगे और इसमें थोड़ा सा चीज़ डाल देंगे। तो चीज़ डाल के हम थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है और 250 ग्राम चीज़ लिया है मैंने। तो चीज़ की क्वांटिटी है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो थोड़ा सा ऐसे चीज़ डाल के मिक्स कर लें और इसको साइड पे रखें। और जो हमने बेस को सेक के रखा है उसको ऐसे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो छोटे बड़े जितने भी आपको टुकड़े चाहिए उस हिसाब से आप बेस को कट कर लें। आपने ब्रेड ली है तो ब्रेड को भी ऐसे ही कट कर लेना है। और सारे टुकड़ों को हम सब्जियों के साथ मिला लेंगे।
सब्जियां और pizza base को मिला लेने के बाद हम कुल्हड़ लेंगे। इस तरीके से मैंने दो छोटे और एक बड़े साइज़ का कुल्हड़ ले लिया है। ये देखिए, इसको अच्छे से साफ़ करके ले लेना है फ्रेंड्स। तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके ये हमने मिक्स बनाया है उसको रखेंगे। तो हमें पूरा कुल्हड़ को नहीं भर देना है, आधा आधा ही भरना है। आधा आधा भरने के बाद हम ऊपर से थोड़ा सा ऐसे चीज़ डालेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें लेयर्स बनानी है, 2 या 3 लेयर्स बनेगी इसमें। तो मैंने तीनों कुल्हड़ में अच्छे से चीज़ को डाल दिया है। अब ऊपर से मैं इसमें पिज़्ज़ा सॉस डाल रही हूँ। इससे जो हमारे पिज़्ज़ा बनेंगे वो फीके नहीं लगेंगे और मसालों से बहुत ही अच्छे और टेस्टी बनेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आपने पिज़्ज़ा को ट्राई नहीं किया है तो आप ज़रूर से ट्राई करना, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बस एक एक चम्मच मैंने सारे कुल्हड़ में ये पिज़्ज़ा सॉस भी डाल दिया है। ऊपर से हम फिर से वही स्टफिंग डालेंगे। तो बस तीनों ही कुल्हड़ में अच्छे से स्टफिंग को दोबारा डाल देना है और ऊपर से भी हमें ऐसे ही उसकी लेयर बनानी है। फिर से हम एक एक चम्मच इसमें पिज़्ज़ा सॉस डालेंगे और ऊपर से खूब सारा हम इसमें चीज़ डाल देंगे। तो चीज़ की क्वांटिटी आपको जितनी भी पसंद है उस हिसाब से आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं। तो बस ये लास्ट लेयर है फ्रेंड्स, उसके ऊपर हम बहुत सारा चीज़ डालेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स पिज़्ज़ा खाने का मज़ा तब तक नहीं आता है जब तक चीज़ की जो डोरियाँ बनती है वो ना बने। तो इसके लिए मैंने बहुत सारा ऊपर से चीज़ डाल दिया है।
तो चलिए फिर हमने तीनों ही कुल्हड़ को अच्छे से प्रिपेयर कर लिया है। ऊपर से भी हम थोड़े थोड़े मसाले डाल देंगे, चिली फ्लेक्स, ओरेगानो और पिज़्ज़ा सीजनिंग। फिर हम इसको बेक करने के लिए चलते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जो कुल्हड़ तैयार किया है वो कितना अच्छा लग रहा है। आपको ऐसे ही खाने का मन कर जाए ऐसा दिख रहा है ना। तो चलिए हम इसको बेक करने के बाद आपको दिखाते हैं। तो बेक करने के लिए हम पहले से ही कढ़ाई को फ्री हीट कर लिया है। तो ये इसको बेक होने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और ये बहुत ही अच्छे से हमारा जो kulhad pizza है वो बेक होके तैयार हो जाएगा। तो इसको हम ऐसे अरेंज कर देंगे इसमें और इसको हम प्लेट से ढक देंगे करीब 20 से 25 मिनट के लिए, या फिर अच्छे से चीज़ है वो ऊपर से मेल्ट ना हो जाए तब तक।
kulhad pizza को बेक करते हुए 20 से 25 मिनट हो गई हैं और हम इसको खोल के देख लेंगे तो हमारा जो kulhad pizza है वो अच्छे से बेक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो लीजिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि kulhad pizza है वो अच्छे से बनके तैयार हो गया है। ये ऊपर से चीज़ है वो भी अच्छे से मेल्ट होके फैल गया है और ये हमारे kulhad pizza बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स है ना, बहुत ही आसान तरीका kulhad pizza बनाने का, बिना ओवन के भी ये बहुत ही अच्छे से और टेस्टी बनते हैं। एक बार इस तरीके से ज़रूर से बना के ट्राई करना। तो इसको हम नीचे उतार के सर्व करेंगे।
तो बने हैं ना फ्रेंड्स kulhad pizza, एकदम आपके भी मुंह में देख करके पानी आ जाए ऐसे। तो एक बार इस तरीके से kulhad pizza को बनाना बनता ही है। आपको मैं थोड़ा सा ऐसे दिखा भी देती हूँ कि कितने अच्छे से बने हैं ये अंदर तक। ये देखिए, ये चीज़ है वो बहुत ही अच्छे से मेल्ट हुआ है और बहुत ही अच्छे बने हैं और टेस्टी तो इतने बने थे फ्रेंड्स कि आप खाते रह जाए, वैसे ही बन के तैयार होंगे। तो जब भी आपका मन करे पिज़्ज़ा खाने का तो इस तरीके से kulhad pizza बना के ज़रूर से एंजॉय कीजिएगा। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इस रेसिपी को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं ऐसी ही एक आसान सी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.